रामायन हिंदू धर्म का एक महत्वपून गरंथ है इसमें जीवन के कई गहरे संदेश छिपे हुएं रावन को भलेई खलनायक के रूप में जाना जाता हो लेकिन उसकी विद्वानता और ग्यान भी कम नहीं था मृत्यू से ठीक पहले रावन ने लक्ष्मन को जीवन के तीन अन्मोल रहस्य बताये थे जो आज भी हमें प्रेडित करते हैं आईए जानते हैं इन रहस्यों के बारे में जब भगवान राम ने रावन का वद्ध किया और युद्ध समाप्त हो गया तो रावन अपने अंतिम शणों में था भगवान राम ने लक्ष्मन को रावन के पास भेजा ताकि वे उसके ज्यान से कुछ महत्वपून बाती सीख सके रावन एक महान विद्धवान था और उसने जीवन के तीन सबसे महत्वपून सबक लक्ष्मन को बताए ये रहस्यों केवल लक्ष्मन के लिए नहीं बलकि आज की पीड़ी के लिए भी मार्ग दर्शक है पहला रहस्यों समय का सदोप्योग रावन ने लक्ष्मन को पहला रहस्यों से बताया कि समय का सदोप्योग करना चाहिए रावन ने कहा कि उसके जीवन में बहुत कुछ हासल किया लेकिन समय का सही से प्रबंधन नहीं कर पाया अगर वो समय पर अपने कर्मों को सुधार लेता तो उसे यह दिन देखना ना पड़ता यह संदेश बताता है समय सबसे महत्वपूर्ण संसाधन है और जो इसका सही उप्योग नहीं करता उसे पचताना पड़ता है दूसरा रहस्यों बुरे कर्मों का त्याग दूसरा रहस्यों यह था कि बुरे कर्मों से हमेशा दूर रहना चाहिए रावन ने स्वीकार किया कि उसका पतन उसकी बुराई और रहेंकार के कारण हुआ उसने लक्षमन को समझाया कि कभी भी अपने कर्मों में बुराई की जगा नहीं देनी चाहिए क्योंकि वह अंततह व्यक्ति को बर्बात कर लेती है और यह हमें सिखाता है कि जीवन में अच्छे कर्मी सबसे बड़ा धन है तीसरा रहसे योग्य सलाकारों का महत्व तीसरा और अंतिम रहसे यह था कि जीवन में योग्य सलाकारों का होना जरूरी है रावन ने कहा था अगर उसने अपने मंत्रियों और परिवार की सही सलामानी होती तो उसका अंत इतना दुखद ना होता यह रहस से बताता है कि जीवन में सही मारक दर्शन प्राप्त करना अत्यंत महत्वपूर्ण है रावन के तीन जीवन के रहस से न किवल लक्षमन के लिए थे बल्कि वे आज भी हमें जीवन में सही दिशक में आगे बढ़ाने के लिए प्रेरिद करते हैं समय का सही उपयोग, अच्छे कर्मों की ताकत और योग्य सलहकारों की आवशक्ता ये तीनों बाते किसी भी व्यक्ति के जीवन को सफल बना सकती हैं रावन के अंतिम शब्द हमें यह सिखाते हैं कि जीवन में सही समय पर सही निर्ने लेना कितना महत्वपून है